आज मैं चली गई थी सुपरमार्केट मंथली राशन का सामान लेने और वहाँ से आने मुझे काफ़ी लेट हो गया। तो आज का डिनर मैं बनाने वाली हूँ सिर्फ पंद्रह मिनट में, क्योंकि रात के बज रहे हैं नौ और सबको लगी है ज़ोरों की भूख। तो यहाँ पे मशरूम मैं दो दिन पहले ही लेके आई थी और मशरूम क्योंकि जल्दी ख़राब हो जाते हैं तो मुझे बनाने थे आज ये मशरूम, नहीं तो ये फ्रिज में पड़े हुए ख़राब हो जाते। और क्योंकि मुझे बनाना है डिनर सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट में और खाना सबको टेस्टी है और जल्दी बनना भी चाहिए, तो आज मैं मशरूम की बहुत ही आसान रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो आसानी से बन भी जाएगी और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। तो यहाँ पे मशरूम को मैंने पानी से अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है। आप चाहे तो मशरूम को आटे से थोड़ा सा, मतलब सूखे आटे से थोड़ा रब करके इसे अच्छे से पानी से धो के क्लीन कर लें। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ butter garlic mushroom की बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी, जो रेस्टोरेंट में काफ़ी फेमस है, यानी रेस्टोरेंट के मेन्यू में काफ़ी फेमस है और रेस्टोरेंट में काफ़ी ऑर्डर की जाती है। तो मशरूम को मैंने दो पीसेस में कट कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने लिए हुए हैं दो प्याज। यहाँ पे एक मैंने लिया हुआ है बड़े साइज़ का प्याज और एक लिया है छोटे साइज़ का। आप यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज भी ले सकते हैं। तो 400 ग्राम मशरूम के लिए बस इतने ही प्याज हमें लगने वाले हैं और प्याज को यहाँ बारीक बारीक हमें चॉप कर लेना है। इस butter garlic mushroom की रेसिपी बहुत ज़्यादा इजी और सिंपल है। जिसे खाना बनाने का मन ना भी कर रहा हो वो भी इसे आसानी से बना सकता है। और इस butter garlic mushroom को बनाने वाली हूँ मैं बिल्कुल रेस्टोरेंट वाले तरीके से। तो सबसे पहले प्याज की मैंने कर ली है बारीक बारीक चॉपिंग। तो प्याज को बारीक बारीक चॉप करने के बाद अब ये क्योंकि butter garlic mushroom है तो यहाँ पे गार्लिक की चॉपिंग करनी है। और गार्लिक को यहाँ पे मैंने क्रश कर लिया है और इसे कर लेंगे बारीक बारीक चॉप। तो गार्लिक की क्वांटिटी ज़्यादा ही रखनी है क्योंकि butter garlic mushroom बना रहे हैं तो गार्लिक की क्वांटिटी तो ज़्यादा होनी ही चाहिए। इसी से एक बढ़िया सा फ्लेवर आता है इस butter garlic mushroom में। तो इस butter garlic mushroom को मैं बिल्कुल रेस्टोरेंट वाले स्टाइल से बनाने जा रही हूँ। जैसा आप रेस्टोरेंट वाले butter garlic mushroom खाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक पैन और वैसे तो इसे बटर में बनाना है क्योंकि butter garlic mushroom है, लेकिन बटर जले नहीं, इसके लिए मैंने डाल दिया है सबसे पहले थोड़ा सा oil. और अब मैं इसमें डाल दूंगी 100 ग्राम butter. Butter आप सॉल्टेड अनसॉल्टेड कोई भी यूज़ कर सकते हैं। बटर के थोड़ा सा मेल्ट होते ही उसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को हमें ट्रांसलूसेंट होने तक कुक कर लेना है। थोड़ा सा सौटे करने के बाद इसमें चॉप किए हुए गार्लिक ऐड कर देंगे ताकि गार्लिक भी प्याज के साथ अच्छे से भुन जाए, अच्छे से कुक हो जाए। और यहाँ पे देखिए प्याज अच्छे तरीके से ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं। यहाँ पे प्याज को सिर्फ ट्रांसलूसेंट होने तक हमें पकाना है, हमें इसका कोई कलर नहीं चेंज करना है, यानी प्याज को ब्राउन नहीं करना है। यहाँ पे मैंने कटे हुए मशरूम ऐड कर दिए हैं और मशरूम को भी हम थोड़ा सा सौटे करेंगे।
मशरूम बहुत ही जल्दी पक जाते हैं। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून नमक और मशरूम जल्दी कुक हो जाए इसके लिए मैं लिड लगा के इसे कवर करूँगी करीब पाँच मिनट के लिए। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ साबुत black pepper, जिसे मैं क्रश करके मशरूम में ऐड करूँगी। तो आप चाहें तो black pepper पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। क्रश किए हुए black pepper का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पे खलबट्टे में इसे अच्छी तरीके से क्रश कर लिया है और इसे अब हम ऐड कर देंगे मशरूम में। तो यहाँ पे क्रश किया हुआ black pepper मैं ऐड कर रही हूँ मशरूम में और मशरूम ने काफ़ी सारा पानी रिलीज़ किया है। फ्लेम को हाई पे कर देंगे ताकि इसका जो पानी है वो सूख जाए। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी बारीक कटी हुई हरी धनिया। आपके पास पासले हो तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे धनिया की बारीक चॉपिंग के बाद एक green chilli को स्लिट कर लेना है। तो आप चाहें तो और भी green chilli ऐड कर सकते हैं अगर तीखा पसंद है तो। मैं यहाँ पे green chilli और धनिया को ऐड कर दूँगी मशरूम में। मशरूम का पानी सारा सूख चुका है, अच्छे से मशरूम ड्राई हो चुका है। धनिया और हरी मिर्च ऐड करके इसे एक मिनट और कुक करेंगे। तो बस हमारे butter garlic mushroom बनके तैयार है और इसे सर्व करूँगी मैं ब्रेड के साथ। कोई भी ब्रेड या पाव के साथ ये बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे तवे पे मैंने डाल दिया है butter और इसी के साथ साथ butter के थोड़ा सा मेल्ट होते ही डाल दूँगी मैं mix herbs और थोड़ा सा मैं डालूँगी chilli flex. रोटी पराठा बनाने का कोई झंझट ही नहीं है। यहाँ पे किसी भी तरह की ब्रेड के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ब्रेड को सेकने के लिए रख दिया है। दोनों साइड से अच्छा ब्राउन होने तक इसे सेक लेंगे। तो बस ब्रेड सिक चुकी है, इसे निकाल लेंगे और थोड़ा सा कट लगा के तब इसे सर्व करेंगे, यानी कि इसे तीन पीसेस में मैं कट कर रही हूँ। तो एक ब्रेड के मैंने कर दिए हैं तीन पीसेस। बस सारी ब्रेड को इसी तरह से कट कर लिया है ताकि सर्व करने में इजी हो। तो इस butter garlic mushroom को आप एज अ स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं या फिर मेरी तरह इस तरह से ब्रेड स्टिक के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। आपको आज की मेरी ये इजी पीजी डिनर रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर क्लिक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.